नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि आप स्टैटिक्स, इकोनॉमिक्स या मैथमेटिक्स से ग्रेजुएशन किए हुए हैं और आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज है, अर्थात आपने ओ लेवल किया हुआ है डोएक से, या नीलेट से आपने ट्रिपल सी कर रखी है, या आपने पॉलिटेक्निक कर रखी है कंप्यूटर से, या आईटीआई कर रखी है कंप्यूटर से, ठीक है, या आपने ग्रेजुएशन में कंप्यूटर लिया है, ठीक है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यह जो फॉर्म है तीन सितंबर को इसका नोटिफिकेशन आया, तीन सितंबर 2021 को नोटिफिकेशन जारी हुआ है और इसको जो भरने का जो लिंक जो है वो एक्टिव होगा आपका आठ सितंबर से, ठीक है। आठ सितंबर से आप क्या कर सकते हैं, ये फॉर्म आप भर सकते हैं। और फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है वो है सात अक्टूबर, ठीक है, सात अक्टूबर फॉर्म भरने का लास्ट डेट है। और जो एग्जाम होगा ये आपका दिसंबर में संभावित है, ठीक है, दिसंबर में आपका एग्जाम संभावित है। तो ये बातें हो गई कि कब से कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं। आठ सितंबर से लेकर सात अक्टूबर तक आप फॉर्म भर सकते हैं और दिसंबर में आपका एग्जाम होना है। अब बात करते हैं कितनी सीटों पे एग्जाम होगा, कितनी सीटों पे चयन होगा। तो कुल जो सीटें हैं यहाँ पे, यहाँ पे कुल दो सौ पचास सीटों पे आपका चयन होना है, जिसमें से अनुसूचित क्षेत्र के लिए तीस सीटें रिजर्व है, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र का मतलब होगा कि राजस्थान का जो अनुसूचित क्षेत्र है वहीं के कैंडिडेट इस, इसके लिए पात्र हैं। बाकी जो दो सौ बीस सीटें हैं इसके लिए ऑल इंडिया से सभी बच्चे इसके लिए पात्र हैं, राजस्थान सहित, ठीक है। ये बातें हो गई कितनी सीटें हैं और कहाँ कहाँ के लिए रिजर्वेशन है। अब बात आती है फॉर्म भरेंगे कैसे। तो फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपके पास एक आईडी होनी चाहिए जिसे कहा जाता है एस एस ओ I D, ठीक है। तो आपके पास S S O I D होनी चाहिए, यदि नहीं है तो आपको इस लिंक पे जाके W W dot S S O dot Rajasthan dot G O V dot in पे जाके क्या करना है, आपको सबसे पहले S S O I D बनानी है। उसके बाद क्या करना है, आठ सितंबर को W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in पे जाके क्या करना है, फॉर्म को अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये प्रक्रिया हुई कैसे आप अप्लाई करेंगे। अब बात करते हैं परीक्षा शुल्क कितना लगेगा, ठीक है। ये जो परीक्षा शुल्क है ये तीन भागों में विभाजित किया गया, ठीक है। तीन भागों में चार सौ पचास, तीन सौ पचास और दो सौ पचास। यदि आप राजस्थान के बाहर के हैं और जनरल बाहर के हैं, या आप राजस्थान से हैं और सामान्य वर्ग, सामान्य वर्ग और या ओबीसी में आते हैं, ठीक, ओबीसी क्रीमी लेयर में आते हैं, ठीक है, तो आपके लिए चार सौ पचास रुपये फीस है, ठीक है। यदि आप राजस्थान के हैं और नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी में आते हैं, ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी में आते हैं, तो आपके लिए तीन सौ पचास रुपये शुल्क लगेगा। और यदि आप क्या नाम है एस सी एस टी में आते हैं तो आपके लिए दो सौ पचास रुपये है। लेकिन इसी के साथ एक बात और कही गई है, यदि आपकी जो मंथली इनकम है, ठीक है, वो दो लाख पचास हज़ार, ठीक है, टू पॉइंट फाइव लाख दो लाख पचास हज़ार से कम है, ठीक है, यदि आपकी ईयरली इनकम क्या है दो लाख पचास हज़ार से कम है तो आपके लिए दो सौ पचास रुपये शुल्क लगेगा। लेकिन क्या करना होगा, जब आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा तो आपको आय प्रमाण पत्र वहाँ पे दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो यदि आपकी आय दो लाख पचास हज़ार से पूरी ईयरली कम है, ठीक है, तो आप चाहे सामान्य वर्ग से हैं चाहे आप एस सी एस टी से हैं, तो आपके लिए क्या होगा, दो सौ पचास रुपये ही शुल्क लगेगा, ठीक है। ये राजस्थान के लिए केवल है। तो ये हो गई हमारी फीस की बात, किसके लिए कितना कितना लगेगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि वेतनमान कितना होगा। तो इसमें जो वेतनमान है ये पे मैट्रिक लेवल एट पे आप ये काम करेगा, ठीक है। ये सब बातें थोड़ी आरक्षण की है, आप इसको नोटिफिकेशन लेके अपने कैटेगरी के अनुसार आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कहाँ कहाँ कितना आरक्षण है। वेतनमान की मैंने बात बता दी, ये पे मैट्रिक लेवल एट पे काम करेगा, ठीक है। यहाँ से इतना आपको वेतन दिया जाएगा। बात करें पात्रता एवं शैक्षिक योग्यता की, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपको क्या करना होगा, आप सांख्यिकी, गणित या अर्थशास्त्र, इकोनॉमी, किसी एक विषय से स्नातक उपाधि आपको धारण करनी होगी। यदि आपने ये नहीं किया है तो भारतीय सांख्यिकी संस्था कोलकाता द्वारा पार्ट वन एबीसी का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, ठीक है। इनमें से कोई एक होना चाहिए तथा उसके साथ और क्या होना चाहिए, आपके पास ओ लेवल सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर ओ लेवल नहीं है तो नीलेट के द्वारा जो ट्रिपल सी का प्रमाण पत्र दिया जाता है वो होना चाहिए। अगर यह भी आपके पास नहीं है तो आपका जो आईटीआई कराती है, आईटीआई के थ्रू कंप्यूटर ऑपरेटर एवं प्रोग्रामिंग सहायक का जो पोस्ट होता है, तो वहाँ से आपको प्रमाण पत्र मिला होना चाहिए। या फिर आप किसी भी विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से कंप्यूटर विज्ञान के कंप्यूटर एप्लीकेशन में डिप्लोमा प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आप यदि पॉलिटेक्निक किए हुए हैं, ठीक है, तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। कंप्यूटर से यदि आप पॉलिटेक्निक किए हैं तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। और वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय राजस्थान नॉलेज कॉरपोरेशन लिमिटेड के नियंत्रण अधीन संचालित राजस्थान राज्य सूचना प्रौद्योगिकी प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम यदि आपने पास किया है तो भी आप ये फॉर्म भर सकते हो। कहने का मतलब आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, तीन विषय मतलब स्टैटिस्टिक्स, इकोनॉमी, मैथमेटिक्स, ठीक है, इनमें से किसी एक विषय से, या फिर आपके पास कंप्यूटर के लिए इनमें से कोई एक प्रमाण पत्र होना चाहिए, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। अब ये बात करते हैं कि आयु सीमा क्या होगी, ठीक है। आयु कितने से कितने वर्ष के लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। यदि आपकी आयु एक जनवरी 2022 तक, ठीक है, एक जनवरी 2022 तक क्या होगा, आपकी आयु 18 वर्ष हो गई हो तो आप फॉर्म भर सकते थे, ठीक है। फॉर्म भरने का जो आयु है वो 18 से 40 वर्ष है। 18 वर्ष से लेके क्या है 40 वर्ष है। एक जनवरी 2022 को आप 18 वर्ष के हो जाए तो आप फॉर्म भर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अब फोटो, ठीक है, ये तो हो गई बात आयु की, कितने से कितने बीच होना चाहिए। अब फोटो क्या होगा, फोटो आपका जो है वो छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है। फोटो आपका छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। दूसरी बात क्या है, उसका जो बैकग्राउंड है वो सफ़ेद होना चाहिए, हल्का रंग का होना चाहिए। और क्या होगा कि जो फोटो की साइज है वो 50 केबी से लेकर 100 केबी के बीच में होना चाहिए, ठीक है। यहाँ देखिए लिखा है कि जो फोटो होगा वो 50 से 100 केबी के बीच होगा और छः महीने से ज़्यादा पुराना ना हो, ठीक है। ये सब बातें हो गई फोटो का। इसी प्रकार जो आपका सिग्नेचर लगेगा तो सिग्नेचर भी आपका क्या होगा, ये 20 केबी से 50 केबी के मध्य होना चाहिए, ठीक है। और जो मैंने फ़ोटो बताया उसमें बैकग्राउंड आपका वाइट या हल्का होना चाहिए, ठीक है। ये बात होगी फ़ोटो की। अब बात कर लेते हैं कि आ, कितने कितने नंबर के प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे, ठीक है। तो प्रश्न जो होंगे यहाँ पे 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें से 30 प्रश्न जो होंगे आपके जनरल नॉलेज के होंगे और 30 नंबर के होंगे, ठीक है। जनरल नॉलेज के 30 प्रश्न होंगे और 30 नंबर के होंगे। तो स्टैटिक्स, इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स से 70 प्रश्न पूछे जाएंगे और 70 नंबर के होंगे। टोटल समय आपको 2 घंटा मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गई पूरी पूरी बात, कितने पद हैं, आवेदन प्रक्रिया क्या है, परीक्षा शुल्क क्या है, वेतनमान क्या है, ठीक है, और पात्रता क्या है, ठीक है, शैक्षिक योग्यता मतलब आयु कितनी होनी चाहिए, फोटो और कितने प्रश्न आपके पूछे जाएंगे और कहाँ कहाँ से आपके पूछे जाएंगे, ठीक है। इसमें एक बटा तीन माइनस मार्किंग आपकी होगी और चालीस प्रतिशत मिनिमम चालीस परसेंट क्या है, क्वालिफाइंग मार्क है। तो इसमें क्वालिफाइंग मार्क भी रखा गया है और एक बट्टा तीन क्या है, माइनस मार्किंग रखा गया है। सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, तीस प्रश्न आपका जनरल नॉलेज का होगा और सत्तर प्रश्न स्टैटिक्स, इकोनॉमी और मैथमेटिक्स से होगा। दो घंटे का समय होगा। तो यदि आप पात्र हैं तो आप जरूर इसको फॉर्म पे को फिलअप करें, ठीक है। और दिसंबर में इसका एग्जाम होगा तो आप तैयारी में अपने लग जाइए। आज के लिए बस इतनी ही सूचना है। अगर कोई नया नोटिफिकेशन आता है और या फॉर्म जब से भरा जाएगा तो मैं फॉर्म भरने के लिए एक नया वीडियो बनाऊंगा। यदि आप अभी तक वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।